आपका पहला सवाल है, पुलिस का सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या है? आपके ऑप्शंस हैं ए जनता की सुरक्षा, बी समाज कल्याण, सी अपने परिवार की सुरक्षा, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए जनता की सुरक्षा। आपका दूसरा सवाल है, भारतीय दंड संहिता की कौन सी धारा आत्महत्या के लिए प्रयास से संबंधित है? आपके ऑप्शंस हैं ए धारा 311, बी धारा 420, सी धारा 309, डी धारा 306। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी धारा 309। आपका तीसरा सवाल है, कौन सा रक्त वर्ग ब्लड ग्रुप हर रक्त वर्ग वाले मनुष्य को दिया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं B blood group, A blood group, O blood group, A B blood group. आपका सही जवाब होगा option C O blood group. आपका चौथा सवाल है, रेफ्रिजरेटर में कौन सा गैस द्रव का प्रयोग किया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं A ammonia, B carbon dioxide, C chlorine, D hydrogen. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए अमोनिया कार्बन। आपका पांचवा सवाल है, नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर बनी है? आपके ऑप्शंस हैं A Gandak, B Kosi, C Krishna, D Mahanadi. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी कृष्णा। आपका छठा सवाल है, विटामिन बी की कमी से कौन सी बीमारी होती है? आपके ऑप्शंस हैं ए सूखा रोग, बी रतौंधी, सी बेरी बेरी, डी टीबी। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी बेरी बेरी। दोस्तों, ऐसी ही वीडियो रोजाना देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके Bell Icon को जरूर प्रेस कर दीजिए। आपका सातवां सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह नहीं है? आपके ऑप्शंस हैं ए शनि, बी सूर्य, सी बृहस्पति, डी बुध।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी सूर्य। आपका आठवां सवाल है, अंग्रेज शासक चार्ल्स द्वितीय को किसकी राजकुमारी से विवाह करने के लिए मुंबई दहेज में दिया गया था? ए पुर्तगाल, B France, C Denmark Dutch, D पुर्तगाल की राजकुमारी कैथरीन। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी पुर्तगाल की राजकुमारी कैथरीन। आपका नौवां सवाल है, भारत में आलू की फसल किसने शुरू की थी? आपके ऑप्शंस हैं ए पुर्तगालियों ने, बी अंग्रेजों ने, सी फ्रांसीसी ने, डी डचों ने। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए पुर्तगालियों ने। आपका दसवां सवाल है, जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए क्या आवश्यक है? आपके ऑप्शंस हैं ए भाग्य का अनुकूल होना, बी अवसर प्राप्त करने के लिए क्षमता का होना, सी प्रतिकूल परिस्थितियों में भी अपने आप को ढाल लेना और परिश्रम से न भागना, डी उपरोक्त सभी। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी प्रतिकूल परिस्थितियों में भी अपने आप को ढाल लेना और परिश्रम से न भागना। दोस्तों, ऐसी ही वीडियो रोजाना देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके Bell Icon को जरूर प्रेस कर दीजिए। आपका ग्यारहवां सवाल है, एक पुलिसकर्मी के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कार्य सबसे आवश्यक है? आपके ऑप्शंस हैं ए आक्रमणों से बचाना, बी सरकारी कर्मचारियों की उपस्थिति को नियंत्रित करना, सी बाजार को निश्चित समय पर खुलवाना, डी जनता की सुरक्षा। आपके अनुसार आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी जनता की सुरक्षा। आपके अनुसार। आपका बारहवां सवाल है, भारत में कितने वर्ष के अंतराल के बाद जनगणना की जाती है? आपके ऑप्शंस हैं ए पाँच वर्ष, बी सात वर्ष, सी दस वर्ष, डी आठ वर्ष।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी दस वर्ष। आपका तेरहवां सवाल है, हत्या के एक मामले की सुनवाई ट्रायल कहाँ होती है? आपके ऑप्शंस हैं ए उच्चतम न्यायालय में, बी उच्च न्यायालय में, सी जिला एवं सत्र न्यायालय में, डी ग्राम न्यायालय में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी जिला एवं सत्र न्यायालय में। आपका चौदहवां सवाल है, पानीपत का तृतीय युद्ध सत्रह सौ इकसठ किन के बीच लड़ा गया? आपके ऑप्शंस हैं ए मराठों और अंग्रेजों के मध्य, बी मुगलों और शेरशाह के मध्य, सी अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य, डी अहमद शाह अब्दाली और मराठों के मध्य। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी अहमद शाह अब्दाली और मराठों के मध्य। दोस्तों, ऐसी ही वीडियो रोजाना देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके Bell Icon को जरूर प्रेस कर दीजिए। आपका पंद्रहवा सवाल है, भारतीय दंड संहिता की धारा 124 ए निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? आपके ऑप्शंस हैं ए राजद्रोह, बी मानहानि, सी रिश्वत, डी हत्या सहित डकैती। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए राजद्रोह। आपका सोलहवां सवाल है, संसद को किस अनुच्छेद के अंतर्गत संविधान का संशोधन करने का अधिकार है? आपके ऑप्शंस हैं ए अनुच्छेद तीन सौ उनचास, बी अनुच्छेद तीन सौ नब्बे, सी अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, डी अनुच्छेद चौहत्तर। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत। आपका सत्रहवां सवाल है, पार्थ किसका पर्यायवाची है? आपके ऑप्शंस हैं ए पर्वत, B Shri Krishna, C Arjun, D Yudhishthir. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी अर्जुन। आपका अठारहवां सवाल है, इनमें से कौन सा शब्द घोड़े का पर्यायवाची नहीं है? आपके ऑप्शंस हैं ए घोटक, बी सैंधव, सी है, डी गज।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी गज। आपका उन्नीसवां सवाल है, इनमें से कौन सा शब्द जंगल का पर्यायवाची है? आपके ऑप्शंस हैं ए विटप, बी दुम, सी शून्य, डी विपिन। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी विपिन। आपका बीसवां सवाल है, उन्मीलन का विलोम होगा। आपके ऑप्शंस हैं ए खुलना, बी निमीलन, सी निमीलित, डी उन्मीलित। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी निमीलन। आपके लिए सवाल है, भारत की प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? आपके ऑप्शंस हैं ए 21 वर्ष, बी 25 वर्ष, सी 30 वर्ष, डी 35 वर्ष। दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब क्या होगा आप लोग कमेंट करिए और वीडियो के अंत में अपना टोटल स्कोर जरूर शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में नए सवालों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। दोस्तों, ऐसी ही वीडियो रोजाना देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके Bell Icon को जरूर प्रेस कर दीजिए।